Hello friends, welcome to our YouTube channel DearNitishSir. और आज के वीडियो में हम लोग Oxford Current English Translation के एक्सरसाइज 34 को सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने द का प्रयोग नहीं देखा है तो आप लोग हमारे प्रीवियस वीडियोज में भी देख सकते हैं, ठीक है। हमने कई बार आप लोगों को बताया है, अगर आप लोग हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो। लेकिन अगर आप नहीं हैं और बनना चाहते हैं तो इस वीडियो से आप बन सकते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। कहां पर हम द का प्रयोग कर सकते हैं, कहां पर नहीं कर सकते हैं, सिर्फ आप इसी एक्सरसाइज में पूरी तरीके से सीख जाएंगे कि कैसे हमें पता चलता है कि यहां पर द लगेगा या नहीं लगेगा, ठीक है। चलिए, तो यहां इसमें हमें दो पार्ट दिए गए हैं, part A and part B. तो हम दोनों को इसी वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला जो हमारा है पार्ट ए का फर्स्ट नंबर, हाथी मजबूत होता है। क्या कहा जा रहा है? हाथी मजबूत होता है। तो हम सिंपल सा देखिए, हाथी मजबूत होता है, तो दो चीजों का आपको ध्यान रखना है। अगर सिंगुलर कॉमन नाउन है, सिंगुलर कॉमन नाउन है और निश्चित बात हो रहा है तो हम द का प्रयोग करेंगे, ठीक है। अगर अनिश्चित बात हो रहा है तो हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे, बात खत्म। चलिए तो बनाते हैं हाथी, तो हम लिखेंगे the elephant, the elephant is strong. अगला देखिए, अगला हमारा क्या है, घोड़ा उपयोगी होता है। क्या कह रहा है? घोड़ा उपयोगी होता है। तो हम सिंपल देखिए, बहुत ही आसान है, यहाँ पर पता है आप लोगों को, देखिए सिंगुलर कॉमन नाउन है और ये हमारा सिंगुलर है और उपयोगी होता है, तो किसी एक घोड़े के, सॉरी यहाँ पर जाति का बोध हो रहा है, तो घोड़े के जाति का ही सिर्फ बात किया जा रहा है, तो यहाँ पर निश्चित ही है, ठीक है। घोड़ा उपयोगी होता है, हम लिखेंगे the horse is useful. Number three, गाय एक जानवर है। तो यहां पर देखिए गाय एक जानवर है, तो यहां पर देखिए सिंपल देखिए एक ही, अ, जाति के बारे में बात किया जा रहा है, तो हम लिखेंगे the cow is animal.
अगला हमारा है कुत्ता एक वफादार जानवर है। तो यहाँ पर भी देखिए एक ही बारे में बात किया जा रहा है और निश्चित भी है, लिखेंगे the the dog is faithful, is a आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसे डिलीट करेंगे, सॉरी, और यहाँ पर हम लोग ए लगा देंगे, a faithful, faithful animal, animal, okay. अगला जो हमारा है, गाय एक चौपाया जानवर है। यहाँ पर भी द लगेगा, लिखेंगे the cow is a four footed animal, four footed animal मैं नीचे में लिख देता हूं एनिमल। अगला जो है नंबर सिक्स में, गाय नेक होती है, लिखेंगे the cow is gentle, ठीक है। अगला जो हमारा है नंबर सेवन, घोड़े उपयोगी होते हैं। यहाँ पर आप लोगों को ध्यान देना है, देखिए घोड़े उपयोगी होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर एक घोड़े की बात नहीं हो रही है, सभी घोड़े की बा, बात हो रही है, ठीक है। और ये हमारा जो हमारा प्लुरल कॉमन नाउन है, क्या है, plural common noun, common noun है, इसलिए हम लोग इसके पहले द का प्रयोग नहीं करेंगे, सिंपल लिखेंगे horses, horses are useful, useful, ठीक है। अगला देखिए नंबर एट, गायें नेक होती हैं, तो यहाँ पर भी हम लोग द का प्रयोग नहीं लिखेंगे, लिखेंगे cows are, cows are gentle. अब यहाँ पर देखिए एक से अधिक तो है लेकिन निश्चित के बारे में नहीं बात किया जाए, यहीं पे रहता गायें नेक हैं, गायें नेक हैं, मतलब कुछ गायें हैं जो कि नेक हैं, तब हम लोग यहाँ पर द का प्रयोग कर सकते थे, लेकिन अभी हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखिए नंबर नाइन, जो नंबर नाइन में है हमारा, बच्चे नटखट होते हैं। यहाँ पर भी देखिए बच्चे नटखट होते हैं, तो वही हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे। Children are, sorry, children are naughty, naughty, sorry, N A U G H T Y, naughty. Number ten, बिल्लियां फुर्तीली होती है। अब देखिए बिल्लियां फुर्तीली होती हैं, हैं मतलब एक से अधिक है, तो हम लिखेंगे कैट्स आर एक्टिव, अगला है हमारा दूध लाभदायक होता है, दूध लाभदायक होता है, और यहाँ पर भी निश्चित बात नहीं है और ये हमारा मटेरियल है तो इसलिए हम इसमें द का प्रयोग नहीं करेंगे। अगर निश्चित होता तो कर सकते थे, लेकिन अभी नहीं करेंगे। लिखेंगे milk, milk is useful, useful. अगला देखिए, शहद मीठा होता है, लिखेंगे honey, honey is sweet, sweet. अगला हमारा सोना पीला होता है, लिखेंगे gold, gold is yellow, sorry yellow. अगला हमारा कोयला काला होता है, लिखेंगे coal is black, coal is black. अगला हमारा लोहा मजबूत होता है, लिखेंगे आयरन, आयरन इज स्ट्रॉन्ग. अगला हमारा सिक्सटीन नंबर में नमक उपयोगी होता है, लिखेंगे salt, salt is useful, useful. देखिए एफ है हमारा और ये एल है, यूजफुल। अगला देखिए हमारा सेवनटीन नंबर में चांदी उजली होती है, तो यहाँ पर भी हम लिखेंगे सिल्वर, सिल्वर इज वाइट. अभी हम आपको बताएंगे कि कहाँ पर आप लोगों को द का प्रयोग करना है, मटेरियल भी है तो भी करना है। आप लोगों ने क्या देख लिया, अभी मैं आपको थोड़ा सा टाइम लूंगा आप लोगों का। अभी आपने क्या देखा, जब आपका कॉमन नाउन, कॉमन नाउन आपका क्या हो, सिंगुलर हो, तो हम लोग द का प्रयोग कर रहे थे, ठीक है। अगर प्लुरल है तो हम द का प्रयोग नहीं कर रहे थे। लेकिन एक ऐसा कंडीशन भी आया जब हम लोग द का प्रयोग कर रहे थे प्लुरल के साथ में भी, ठीक है। कब हम कर रहे थे, जैसे बिल्लियां अच्छी है तो यहाँ पर हम लोग the cats लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बी पार्ट में हमारा ऐसा आएगा क्वेश्चन, ये हमारा पार्ट बी है। बच्चे ईमानदार होते हैं, यहाँ पर भी वही बात है, लिखेंगे children, children, children are honest, children are honest. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपने द नहीं लगाया, लेकिन यहाँ पर आप लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर निश्चित बात हो रही है, बच्चे ईमानदार हैं, कुछ ही बच्चे हैं जो कि ईमानदार हैं, तो हम लिखेंगे the children, children the children are honest, the children are honest. अगला है गाय काली है, तो यहाँ पर लिखेंगे द कॉज, यहाँ पर भी आप देख सकते हो द कॉज आर ब्लैक, यहाँ पर हमारी जो है निश्चित बातें हो रही है। अगला अगर हम देखें तो है गायें उपयोगी होती है, यहाँ पर हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कॉज आर यूजफुल, यूजफुल। अगला हमारा कुत्ते वफादार हैं, तो हम यहाँ पर द का प्रयोग करेंगे, लिखेंगे the dogs, the dogs are faithful, faithful. अब वहीं पर है कुत्ते वफादार होते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे डॉग्स क्योंकि यहाँ पर निश्चित नहीं है और प्लुरल कॉमन नाउन में है, लिखेंगे the dog, sorry dogs are faithful, faithful. Number 24, पानी गर्म है, लिखेंगे the water, the water, the water is hot. अब आप लोग समझ गए किस मटेरियल नाउन में हम लोग द का प्रयोग करेंगे। जब आपको निश्चित करा, कर दिया जाए कि ये पानी गर्म है, यहाँ पर बोला जा रहा पानी गर्म है, अब सब पानी तो पूरे दुनिया में जितने भी पानी वो तो गर्म नहीं है, तो वहां पर निश्चित पानी की बात हो रही है कि पानी गर्म है, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगला जो हमारा है 25 नंबर में, जो कि हमारे पार्ट बी का है, पानी उपयोगी होता है, तो यहाँ पर हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे, सिंपल लिखेंगे वाटर इज यूजफुल, यूजफुल। अगला है चाय गर्म है, तो लिखेंगे the tea, the tea is hot, the tea is hot. अगला है चाय गर्म होती है, तो हम लिखेंगे tea is hot, tea is, tea is hot, चाय गर्म होती है। अगला है सोना अच्छा नहीं था, तो हम लिखेंगे the gold, the gold is, sorry was not good, not good, ठीक है। यहाँ पर, अ, वॉज वेयर का यूज भी, अ, करना होता है, करना है हमें। अगला हमारा सोना कीमती होता है, यहाँ पर ध्यान दीजिए होता है, यहाँ पर निश्चित नहीं है, तो हम लिखेंगे gold is costly, costly. Number 30, घोड़ा तेज था, तो यहाँ पर हम लोग द का प्रयोग करेंगे, लिखेंगे the horse, horse was intelligent भी आप लिख सकते हैं, फास्ट भी लिख सकते हैं, ठीक है। घोड़ा तेज था तो मतलब दौड़ने में तेज था, हम लिखेंगे फास्ट। अगला है हमारा लड़का चालाक है, तो यहाँ पर हम लोग द का प्रयोग करेंगे, लिखेंगे the boy is clever, the boy is clever. अगला हमारा घोड़े कमजोर हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे the horses, horses are weak, ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। जो हमारा थर्टी थ्री नंबर में है, शहद अच्छा है, लिखेंगे honey, honey is good. Sorry, यहाँ पर हम लोग द का प्रयोग करेंगे, तो हम एक काम करते हैं, एच को डिलीट करते हैं, लिखेंगे the, the honey is good, इसमें द लगेगा, यहाँ पर निश्चित किया जा रहा है। अगला है कुर्सी नहीं है, यहाँ पर भी हमारा निश्चित है, लिखेंगे the chair, the chair is new, the chair is new. अगला हमारा घड़ी पुरानी थी, लिखेंगे the watch, the watch was old, the watch was old. कलमें अच्छी है, तो यहाँ पर भी हम लोग द लगाएंगे, the pens, the pens are good. ठीक है, अगला हमारा लड़के तैयार हैं, लिखेंगे the boys, the boys are ready. अब आप लोगों को मक्खन की तरह समझ में आ रहा होगा, मुझे पता है। अगला हमारा आदमी ईमानदार था, ठीक है, ये बताइए इसमें तो द लगेगा, क्यों? क्योंकि ये निश्चित है। लिखेंगे the man, the man या पर्सन, आप जो भी लिखना चाहे लिख सकते हैं, the man was honest, honest. अगला हमारा है थर्टी नाइन में दूध अच्छा है, लिखेंगे the milk is good, the milk, the milk is good. ठीक है, अगर मैं आपको कहीं पे मिस कर रहा हूँ या कोई चीज़ मिस कर देता हूँ, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे दूसरे को, अ, समझने में आसानी हो। और क्योंकि मैं भी मशीन नहीं हूँ, मैं भी एक, अ, इंसान हूँ, इसलिए मुझसे भी कभी-कभी गलतियाँ हो जाती है। ठीक है, और मैं ट्राई करता हूँ कि अब एक भी गलती ना हो। ठीक है, चलिए, दूध उजला होता है तो हो जाएगा, यहाँ पर देखिए होता है, निश्चित नहीं है, तो हम लिखेंगे, अ, milk, milk, milk is white. ठीक है, नंबर फोर्टी वन में है कि किसान लोग मेहनती हैं, लिखेंगे the farmers, the farmers are laborious, laborious. अगला हमारा किसान मेहनती होते हैं, लिखेंगे फार्मर, फार्मर्स, किसान मेहनती लोग, यहाँ पर शायद, अ, छोड़ दिया है या फिर है तो आप देख लीजिएगा, फार्मर्स आर लेबोरियस।
लेबोरियस। तो I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। इसमें बहुत ही सिंपल वे में हमने आप लोगों को बताया कि द का प्रयोग आप कैसे कर सकते हैं, कब कर सकते हैं। थोड़ा सा हम रिकैप ले लेते हैं। देखिए, अगर कॉमन नाउन है, कॉमन नाउन है, इसमें दो चीजें होती है। एक तो होता है प्लुरल कॉमन नाउन, एक होता है हमारा सिंगुलर कॉमन नाउन। थोड़ा सा आप टाइम देंगे। एक होता है प्लुरल, एक होता है सिंगुलर। अब देखिए, जब प्लुरल हो, ठीक है, प्लुरल हो लेकिन निश्चित ना हो, निश्चित, निश्चित ना हो तो हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे, हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे। लेकिन सिंगुलर हो और निश्चित हो, सॉरी क्या लिखता हूं, निश्चित हो, इसमें भी निश्चित ना हो तो भी हम लोग द का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। और अगर निश्चित है, निश्चित है तो कोई भी कंडीशन हो हम इसमें द का प्रयोग करेंगे। I hope got it. अब देखिए, अगर मटेरियल नाउन है, मटेरियल नाउन है और ये भी अगर निश्चित नहीं है तो हम भी इसमें द का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। अगर निश्चित ना हो तो इसमें हम द का प्रयोग नहीं करेंगे। समझ गए? I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आप लोगों से एक बात, आप लास्ट में जाते जाते एक चीज आप देख लीजिए कि अगर ऑक्सफोर्ड जो आप पढ़ रहे हैं करंट का ट्रांसलेशन, अगर आप चाहते हैं कि पूरा बुक का सॉल्यूशन हमको पीडीएफ फॉर्मेट में मिले तो आप जा सकते हैं हमारे एप्लीकेशन पर, जो कि आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। जाइए प्ले स्टोर पर और सर्च कीजिए ऑक्सफोर्ड करंट इंग्लिश ट्रांसलेशन या फिर करंट इंग्लिश ट्रांसलेशन, आपको ईजिली एप्लीकेशन मिल जाएगा। उसे इंस्टॉल कीजिए और यूज कीजिए, बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।